नमस्कार दोस्तों, आज हम एडोब Premiere Pro सॉफ्टवेयर से short video को एक्सपोर्ट करना सीखेंगे, जो कि High Quality में एचडी में आप एक तरह से कह सकते हैं 4K, जो कि प्रोफेशनल लोग यूज कर रहे होंगे। उसका sequence क्या होना चाहिए, हम उसको कन्वर्ट करेंगे हॉरिजॉन्टल टू वर्टिकल में, जो कि प्रोफेशनल हमारा जो शॉर्ट फीड में जाता है यूट्यूब पे, वही हम उसे कन्वर्ट करके आपको दिखाएंगे। और आप भी स्टेप बाय स्टेप लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें वर्टिकल में कन्वर्ट करने के लिए, अभी तो हॉरिजॉन्टल होगा ये हमारा, अभी इसे हम वर्टिकल में कन्वर्ट कर देंगे। तो इसके लिए हमें sequence चेंज करना होगा। तो sequence चेंज करने के लिए हमें सबसे पहले फाइल पे जाना है। फाइल पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आपको न्यू का ऑप्शन मिलेगा। न्यू के ऑप्शन के राइट साइड में आप देखेंगे थर्ड नंबर पे हमारा sequence का ऑप्शन दिख जाता है, तो हमें इस पर क्लिक कर देना है। अब थोड़ा वेट कर लेते हैं। <clears throat> अभी जैसे ही हमने क्लिक किया, देख रहे हैं कि इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि हमने ऑलरेडी डिफ़ॉल्ट सेव करके रखा है। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप अगेन करके दिखाऊंगा। तो आपको सबसे पहले सेटिंग पे क्लिक करना है। अब सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ से देख रहे हैं कि आपको डीएसएलआर ही सिलेक्ट करना है। ऑलरेडी मैंने, हालांकि मैंने, अ, एक्सपोर्ट करके रखा हुआ है short video. आप यहाँ पे डीएसएलआर का ही सिलेक्ट करें। तो यहाँ डीएसएलआर को सिलेक्ट करके आपको frame rate time, time base जो दिख रहा है आपको 23 रखना है, ठीक, इससे कम नहीं रखना है, 23,976, ठीक, इसे फ्रेम पर सेकेंड, ठीक। और आपको ये आपका इस साइड में जो हमारा इस साइड में दिख रहा है, आपका इस साइड में अगर आपने शॉर्ट नहीं किया होगा तो आपका इस साइड में दिख रहा हो, तो आपको इसको, इसको कॉपी करके इस साइड में पेस्ट करना है, उसको कॉपी करके इस साइड में करना है। जैसे हम यहाँ पे लिख देते हैं 1080, मेन चीज़ जैसे जो हमारा लिखा हुआ है वही आप उतार दीजिए उसमें, अपने उसमें sequence में, ठीक, जो ये लिखा हुआ है आपको वही उतार देना है। I think कि मैंने सेव करके रखा था इसलिए प्रेजेंट हमारे सामने ओपन हो गया। तो आप सीधा जैसे जैसे हमारा ये, अ, sequence क्रिएट हुआ है आप यही आप डायरेक्टली देख करके अपने सिस्टम में सेव कर लीजिए, ठीक। तो अभी सेव करने का हम ये ऑप्शन बताएंगे। सिंपल रेट में आपको फोर्टी एट ट्रिपल जीरो ही सिलेक्ट करना है, ठीक, आपको इसी पे सिलेक्ट करके रखना है जिससे कि हमारा, अ, क्वालिटी अच्छा आ जाए, ठीक। डिस्प्ले फॉर्मेट में ऑडियो सिंपल ही रखना है आपको, ठीक। ये सब तो आपको डिफ़ॉल्ट ही आपको कॉपी कर लेना है, सेम जैसे जो हमारा sequence अभी दिख रहा है वही आप अपने सिस्टम में कॉपी कर लें। अब आपको सेव करना है इन फ्यूचर की आप यूज करेंगे short video export करने के लिए, तो आपको यहाँ पे सेव कर देना है। अब जैसे ही सेव करेंगे, मान लीजिए हम यहाँ पे कुछ भी डालते रहें, शॉर्ट डालते रहें, ठीक। अब यहाँ से हम इसे ओके कर देंगे। अब जैसे ही ओके किए, अभी देखिए हमारा अगेन रेडी हो गया।
देखिए अभी सेव हो गया हमारा फ़ोन में, ठीक। अब जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ से जाएंगे, ये देखिए हमारा शॉर्ट का फील्ड रेडी हो गया। शॉर्ट पे क्लिक करके आप यहाँ से ओके कर देंगे। अभी देखिए इस तरह का आपको जैसे मोबाइल का फ़ोन था आपका, उस तरह से वर्टिकल में हमारा शेप रेडी हो गया, ठीक। अब यहाँ से हमें क्या करना है कि एक वीडियो हमें इंपोर्ट करना है। तो यहाँ से हम अपने कीबोर्ड से कंट्रोल आई प्रेस करेंगे शॉर्ट के लिए। आप यहाँ से भी ब्राउज कर सकते हैं। अब जैसे ब्राउज किए, हम इंपोर्ट किए, तो यहाँ से हम एक वीडियो ले लेते हैं कोई भी। अभी हमने वीडियो ले लिया। अब यहाँ से हम इसे ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे अपने टाइमलाइन में। तो आपको यहाँ से ये मांग रहा है कि मतलब sequence आपने चेंज किया ना सेटिंग, तो यही वार्निंग दे रहा है, ठीक। तो आपको कीप, कीप सेटिंग पे क्लिक कर देना है। अब कीप सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आपको इसे इसमें दिख जाएगा, देख रहे हैं ना। अब मान लीजिए इसे हमें एडजस्ट करना है। वीडियो पर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद आप यहाँ देख रहे हैं कि इस तरह का बॉक्स बन जाएगा। आप यहाँ से इसे कस्टमाइज कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए अभी हमारा छोटा दिख रहा है ये, हम इसे बड़ा कर सकते हैं और भी हाईलाइट कर सकते हैं, ठीक। आप जिस साइड को दिखाना चाहते हैं, आप अगर की फ्रेम ऐड करना चाहते हैं तो आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छा है। अगर आपको आ रहा होगा की फ्रेम वगैरह ऐड करना, तो आपसे इस साइड से इस साइड ऐसे ऐसे करके आप यहाँ से की फ्रेम ऐड कर सकते हैं। अगर की फ्रेम ऐड करना नहीं आ रहा है तो आप नॉर्मली सा है कि आप यहाँ से कट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ से हमें यहाँ तक दिखाना है तो यहाँ से हम कट कर सकते हैं, ठीक। अभी कट कर दिया हमने, इतना इतना भाग हमने कट कर दिया। अब जिस पोर्शन को हमें दिखाना है वो हमें बड़ा कर देना है। जैसे मान लीजिए यहाँ दिखाना है तो हम यहाँ बड़ा कर देंगे, अपने हिसाब से एडजस्ट कर देंगे। फिर उसके बाद यहाँ दिखाना है तो यहाँ, यहाँ आने के बाद दूसरा अपना जहाँ दिखाना है वहाँ दिखा करके यहाँ भी हमें कट मार देना है, ठीक। जो भी अपने अनुसार से आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, आपको जिस तरह से अच्छा लगे, ठीक। तो अब आ जाते हैं हम एक्सपोर्ट का सेटिंग देखते हैं। तो एक्सपोर्ट करने के लिए आप कीबोर्ड से कंट्रोल एम भी प्रेस कर सकते हैं और फाइल पे जाकर भी एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो चलिए हम फाइल पे चलते हैं। फाइल पर चलने के बाद आपको दिख रहा होगा एक्सपोर्ट का ऑप्शन, आपको एक्सपोर्ट मीडिया पे क्लिक कर देना है। सबसे ऊपर में आपको फॉर्मेट का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि आपको इसी पे रखना है, एच टू सिक्सटी फोर पे ही, जो कि High Quality हमारा फॉर्मेट होता है। तो आपको फॉर्मेट को कुछ नहीं करना है, आपको डिफ़ॉल्ट ही रहना है, ठीक। प्रेजेंट का प्रेजेंट हमारा कस्टमाइज हो सकता है। जैसे मान लीजिए हम मैच सोर्स हाई बिट रेट किए, अभी कुछ भी हम बदलाव करेंगे तो हमारा कस्टम पे सिलेक्ट हो जाएगा डिफ़ॉल्ट पे, ठीक। तो हम यहाँ से आ जाएंगे, वीडियो और ऑडियो को डिफ़ॉल्ट ही चेक मार्क ही रखना है। अब यहाँ से आपको एक एरो का आइकॉन मिल जाएगा, आपको हल्का सा इसे स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ।
अब जैसे ही नीचे की तरफ करेंगे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ से हम हल्का स्क्रॉल करेंगे, अभी देखिए हमारा दो दो ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो हमें क्या करना है कि अभी वी बी आर वन पास करके लिखा हुआ है, ठीक। तो अभी देख रहे हैं एक सौ सत्तर एम बी का हमारा ये बना हुआ है। तो हमें इस थोड़ा हाई करना है क्योंकि हमें High Quality में एक्सपोर्ट करना है जिससे हमारा क्वालिटी रिड्यूस ना हो। तो उसके लिए हमें क्लिक करना है इस पर और हमें सी बी आर का ऑप्शन दिख जाएगा। अब जैसे ही हम सी बी आर पर क्लिक करेंगे, अभी देखिए हमारा ये कस्टम हो गया, ठीक। तो यहाँ पे हमें हल्का सा स्क्रॉल करके नीचे आना है, नीचे आना। तो अभी टारगेट बीट रेट जो हमारा दे रहा है, आप अपने सिस्टम के अनुसार से इसे कर सकते हैं। अगर आप मान लीजिए आप एकदम High Quality करना चाहते हैं तो आप यहाँ से High Quality ही रखें, क्योंकि अभी ये हमारा दो मिनट का वीडियो है जो कि आपको दिख रहा है एक हज़ार अड़तीस एम बी का, ठीक। तो आपका यह मान लीजिए कि सेकंड का होगा तीस या चालीस या पचास, एक मिनट से तो ज़्यादा तो बना नहीं सकते short video में। तो आप यहाँ से चालीस या पचास यानी सात आठ सौ के लगभग एम बी आपका जाएगा, ठीक। तो आप यहाँ से इसे फुल सिलेक्ट कर दें और आपको एक ऑप्शन दिखेगा यूज मैक्सिमम रेंडर क्वालिटी, इस पर ज़रूर चेक मार्क कर दें जी, क्योंकि जो भी हमारा क्वालिटी होगा ये खुद ही प्रोवाइड करेगा डिफ़ॉल्ट सिस्टम से, ठीक। तो आपको अब कुछ सेटिंग नहीं करना है, बस नॉर्मल आपको एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना है, आपको कुछ इसमें छेड़ना नहीं है। बस एक्सपोर्ट पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपका एकदम High Quality में एक्सपोर्ट हो जाएगा, ठीक। तो आपको वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।